खोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी आप याद कीजिए कॉंग्रेस की कमजोर सरकारों ने शाहपूर कंडी डेम को कैसे दसकों तक लटकाए रखा जम्मू के किसानों के खेज सूखे थे गाम अंधेरे में थे लेकिन हमारे हका रावी का पानी पाकिस्तान जा रहा था मोदी ने किसानों को गरंटी दी थी और इसे भी पूरा करके दिखाया है इससे कठुआ और सांबा के हजारों किसानों को फाइदा हुआ है यही नहीं इस डेम से जो बिजली पैदा होगी वो जम्मू कश्मीर के घरों को रोशन करेंगे भाई और बैनों मोदी विक्सीद भारत के लिए विक्सीद जम्मू कश्मीर के निर्मान की गरंटी दे रहा है लेकिन कॉंग्रेस, नेशनल कॉन्फरेंस, पीडीपी और बागी सारे दल जम्मू कश्मीर को फिर उन पुराने दिनों की तरफ ले जाना चाहते हैं इन परिवार चलीद पार्टियों ने, परिवार के द्वारा ही चलने वाली पार्टियों ने जम्मू कश्मीर का जितना नुक्सान किया, उतना नुक्सान किसी ने नहीं किया है यहाँ तो पुलिटिकल पार्टिया मतलब, of the family, by the family, for the family सत्रा के लिए इन्हों ने, जम्मू कश्मीर में, 370 की ऐसी दिवार बना दी थी कि जम्मू कश्मीर के लोग बहार नहीं जौँक सकते थे, और बहार वाला जम्मू कश्मीर की तरब नहीं जौँक सकता था और ऐसा भ्रम बना के रखा था, कब अज़ उनकी जिन्गी ये 370 है तब ही बचेगी ऐसा जूट चलाया, ऐसा जूट चलाया, आपके आशिरवाद से, मोदी ने, 370 की दिवार गिरा दी दिवार गिरा दी इतना नहीं, उस मलवे को भी जमीन में गार दिया है मैंने मैं चुनावती देता हूँ, हिंदुस्तान की कोई पॉलिटिकल पार्टी हिम्मत करके आजाए, विज़ेश करके मैं कॉंग्रेस को चुनावती देता हूँ, वो गोसना करें, वो 370 को वापिस लाएंगे, ये देश उनका मुह तक देखने को तयार नहीं होगा ये कैसे कैसे भ्रह्म फ्यलाते हैं, कैसे कैसे लोगों को डरा के रखते हैं, ये कहते थे, तिन सो सत्तर हटी, तो आग लग जाएगी, जम्मू कश्मीर हमें छोड़के चला जाएगा, लेकिन जम्मू कश्मीर के नवजवानों ने, इनको आइना दिखा दिया, अब देखिए, जब यहाँ उनकी नहीच चली, जम्मू कश्मीर के लोग, उनकी असलियत को जान गए, अब जम्मू कश्मीर में, उनके जूठे वादे, ब्रह्म की माया जाल, नहीच चल पा रही हैं, तो यह लोग अब, जम्मू कश्मीर के बाहर, देश के लोगों के भी, ब्रह्म फैलाने का खेल खेल रहे हैं, यह कहते हैं, कि 370 के हटने से, देश को कोई लाब नहीं हुआ, जिस राज्य में जाते हैं, वहाँ भी बोलते हैं, तुमारे राज्य को क्या लाब हुआ, तुम्हारे राजु को क्या लाब हुआ तिन सो सत्तर के हटने से क्या लाब हुआ है वो जम्मू कश्मीर की मेरी बेहन बेटियों को पूछो जो अपने हकों के लिए तरस रही थी ये उनका भाई ये उनका बेटा उन्हाने उद्गे हक वापिस दिये है जरा कॉंग्रेस के लोगो जरा बेट भरके दलीद नेताओं से मैं कहना चाहता हूँ यहां के हमारे दलीद भाई बेहन हमारे वालमी की भाई बेहन बेस आजाज हुए तब से परेशानी जेल रहे थे जरात करके उन्हालमी की भाई बेहनों से पूछो गड़ा ब्रामर से पूछो कोली से पूछो और पहाड़ी परिवार हो मचैल माता की भूमी में रहने वाले मेरे पड्री साती हो अब हर किसी को सम्विदान में मिले अधिकार मिलने लगे है अब हमारे फूछों की भीर माताओं को चिन्ता नहीं करने पड़ती क्योंकि पर्थर बाजी नहीं होती है इतना ही नहीं गाटी की वो माताएं मुझे आफिरवाद देती है उनको चिन्ता रहती थी कि बेटा अगर दो चार दिन दिखाई न दे उनको लगता था कहीं गलत हाथों में तो नहीं फस गया है आज कश्बीर गाटी की हर माता चेन की निंद सोती है क्योंकि अब उनका बच्चा बरबाद होने से बच रहा है अबच्चा पुर्क बच्चा